अगर अभी तख आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब ने करा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो साथ में बेल का इकन भी जरूर दबाना क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए लेकर आता हूँ नए नए विद्नेस आइडिया और ओनलाइन पेसे कमाने के कहीं सारे तरीके कॉपी अधियन छेत्र में सबसे अधिक महत्वपून वस्तु है इसके बिना पढ़ाई लिखाई किया जाना संभव नहीं है ये नोटबुक अलग-अलग ब्रैंड और क्वालिटी के साथ मौजूद होती है जिन्हें इनकी क्वालिटी के साथ विभिन कीमतों पर बेची जाती है आप भी बहुत कम पैसे में नोटबुक का विवपार शुरू कर सकते हैं और अपने ब्रैंडिंग के साथ इन्हें बेचकर खूब लाब कमा सकते हैं नमस्कार दोस्तों और आज मैं आपको इस विवपार से जुड़े सभी आवशिक जानकारियां देने जा रही हूँ अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर ले जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे आपको स्क्रीन पर बेल बटन दिखाई देगा बेल बटन पर क्लिक करेंगे तो आगे आने वले सारे बिजनस आईडियाज की वीडियोज आपको यूट्यूब पर आजाय करेंगी तो चलिए शुरू करते हैं नोट्बुक बनाने का व्यपार कैसे शुरू करें चलिए ये मैं आपको बताती हूँ नोट्बुक बनाने के लिए विभिन कोटेड अथवा अनकोटेड पेपर यानि दिस्ता पेपर और गत्ते की आवशक्ता होती है दिस्ता पेपर की कीमत 62 रुपे प्रती किलोग्राम है और कवर के लिए इस्तमाल होने वला गत्ता एक रुपे प्रती पीस आता है आप निम्ड वेबसाइट के माधिम से ओनलाइं खरीच सकते हैं ये रौ माटीरियल हमने डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में भी आपके लिए वेबसाइट के लिंक दिये हैं जहां आप ये रौ माटीरियल खरीच सकते हैं नोटबुक बनाने के व्यपार में आप क्या लाब उठा सकते हैं जानिये हमारे साथ एक किलो पेपर में लगभग 6-7 नोटबुक बनाई जा सकती है यदि इसे रिटेल में बेचे तो 15 रुपे प्रती पीस बिकता है एक नोटबुक बनाने में कुल लागत 11 रुपे की पड़ती है होलसेल में इसी तरह की नोटबुक की कीमत 12-13 रुपे की होती है इस तरह से होलसेल में प्रतेक नोटबुक में 2 रुपे का लाप कमाया जा सकता है इसके लिए 3 मशीनों की आवशक्ता होती है पिनप मशीन, एज स्क्वायर मशीन, कटिंग मशीन ये मशीने 4 किलो वाट बिजली लेती है और इसे घरेलू बिजली से भी चलाया जा सकता है इन मशीनों की कुल कीमत 5-6 लाग के बीच में होती है अगर आप ये मशीने करीदना चाते हैं तो आप मारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट का लिंक देख सकते हैं नोटबुक्स बनाने की प्रक्रिया बहुत ही सरल है यदि एक बर इसके मशीनरी समझ ली जाए तो बहुत असानी से नोटबुक बनाई जा सकती है सबसे पहले शीट को जो कौपी के लिए कवर का काम करता है उसे अच्छे से इस तरह मोडे कि वे कौपी के अनुसार कवर के अकार में आ जाए इसके बाद इसमें जितने पन्ने की कौपी बननी हो उतने कागस को भी मोड कर उसके अंदर डाल दें इसके बाद पिनिंग की प्रक्रिया शुरू होती है इस प्रक्रिया में इन कवर और उसके अंदर डाले गए दिस्ता कागर्स को पिन करना होता है इसके लिए फोल्ड किये गए दिस्ता को पिनिंग मशीन की सहायता से पिन करना होता है पिनिंग मशीन की सहायता से ये काम असानी से हो जाता है तक पश्चाथ इसे एज स्क्वाइर मशीन पर ले जाकर इसकी फिनिशिंग करनी होती है तक पर ले जासे एकार इसले से एकार इसकी फिनिशिंग करनी होती है झाल जाल झाल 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 फिनिशिंग यानि कवर से भार निकलने अतिरिक पन्ने आदी की छटाई वगारा फिनिशिंग के बाद नोटबुक पूरी तरह स्कुएर में हो जाती है इस स्कुएर मशीन में पहले इसके पिनिशिंग कस्तान अच्छे अकार में आजाता है इसके बाद इसकी कटिंग की जाती है पहले बने हुए कौपी को सामने से काटें और इसके बाद आवशकता हो तो बीट से काटके दो भागों में बाट दे पिनिंग किये गए छेतर के अलावा सामने के तीन भागों को काटना होता है इस तरह कुछ ही समय में नोटबुक बनके बिकने के लिए तयार हो जाती है 15 से 20 मिनट के अंदर कम से कम 6 से 8 कौपियां बनके तयार हो जाती है कौपी बन के तयार हो जाने पर इसे अवशक्ता अनुसार पैक करना पड़ता है यदि पैकिंग की बात की जाए तो इसे होलसेल अत्वा रिटेल के रूप में पैक किया जा सकता है होलसेल में पैक करने के लिए बड़े पैकेज बनाए जा सकते हैं बड़े बड़े बैक्स में डीलर को अविशक्ता के अनुसार कौपी पैक किया जा सकता है यदि रिटेल में अपना ब्रैंड सीधे सीधे उतारना चाहते हैं तो इसके प्रती टैकेट 6 कौपी का पैक बनाएं और विभिन स्टेशनरी दुकानों पर जाएं और उनको अपनी कौपियों के रेट्स बताकर आप अपनी कौपियां बेच सकते हैं दोस्तों अगर आपको कुछ भी पूछना हो इस वीडियो के बारे में आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं हम आपके मदद करने के लिए हमेशा ही तयार हैं हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चानल बिजनस आइडियास को सब्सक्राइब करें